नमस्कार आदाब मैं हूँ प्रविण और आप देख रहे हैं न्यूस क्लिक का डेली रौंड अप शो आईए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर कोविड नाटीन देश में 24 घंटों में 23,285 नए मामले एक्टिव मामले बढ़ कर हुए 2 लग के करीब तमिल नाडू आंगनवाडी कर्मचारियों को अस्थाई नौकरी की मांग के साथ हर्ताल नीजी करण के खिलाफ बैंक यूनिनों ने दो दिन की हर्ताल की घोशना शटडाउन की बड़ी जीत शुक्रवार को 12 कॉलेज के लिए फंड जारी किये गए केंद्री स्वास्त मंत्राले द्वारा आज शुक्रवार यानि 12 मार्ज को जारी आगडों के अनुसार देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के 23,285 नए मामले दर्श किये गए हैं और इसके लावा 117 मारीजों की मौत हुई हैं साथी इसी बीच देश में कोरोना से पिडित 15,157 मारीजों को ठी किया गया है और एक्टिव मामलों में 8,011 मामलों की बड़ोतरी हुई हैं राजों की बात करें तो महराष्ट में 14,000 से ज़्यादा केस आये हैं केरल से 2,133 पंजाब से 1,305 करनाटक से 783 गुजराश से 710 और तमिल नाडू से 685 केस आये हैं इस समय सबसे ज़्यादा लगातार महराष्ट से सामने आ रहे हैं कोरोना के बड़ते मामलों के बीच नागपूर में लॉकडाउन लगाया गया है वही राजय सरकार ने कई लागों में लॉकडाउन लगाने का इशारा किया है पूरे में 21,276 कोरोना के एक्टिव केस हैं नागपूर में 13,800 ठाने में 10,825 मुंबई में 10,563 कोरोना के एक्टिव केस हैं तमिल नाडू में आंगनवाडी कर्मचारी अपनी नौकरी को अस्थाई करने की मांग के साथ हर्ताल कर रहे हैं गौर तलब है कि तमिल नाडू सरकार ने पहले इस संबंध में वादा जरूर किया था मगर इसको लेकर कोई एलान नहीं किया गया जिसके बाद से कर्मचारी हर्ताल पर हैं आएए देखते हैं निउसक्लिकी या ग्राउंड रेपोर्ट नाँग इन्द वेल मट्टो इलाम एलक्ष्ण वेला से कर्या जरू अधुक्त प्रमपती इनना रेशन ड्यूटी से कर्या जरू पोलियो वेलियां आंग कर्या में प्रमिया जरू अगदा कर्या जरू इद shapingर आ विटमिन कैंपर नंग कर्ण जरूरों किरेंगे अंगन वाडी पणियालरा नांग मोट्टों दां, अंधन नारति ल अवर इक के यंदा तोरय सेंदा मुझे नाभग वरागवे, अंगन वाड़ी पणियालर कैयल कुडूद्ध आदां, अंधन वैले यह मोरया सेहिवांग, करक्ड़ अंधन नलति इट्टनगल, प तनिया वरु सलेगे़िवेलों थनिया एंदे इधूम्में एंगल किदवरीकों केड़च्च दिल्हा इंद खालगेट्ट्थिल्ट्स एंगलर क्राणा इंद प्रच्चनेगल्स इंद गोराना कालत्तिल्ट्स अiyorsunतां अमिली में पादल सकती टार्मेशा मरुथ्ववमनेक्क अणेट्टुचेनर अवर्गल कान ट्रीट्मन्ट कोड़ुपदु वरैं मरुथ्ववरै संधीपदु वरैं अनेट्टु पणिगलें सेंजिरिक्गांग इदुमट्टुमिल्लामा अंध कोराना वार्डिल फटत्तिर रुवकों कुडिए पेश अपिन्न बादिक के पट्ड़ पेंगल वन्दे नरया रिखाँ कोरणावल बादिक के पट्ड़ वर्गल उर्खाँ अवर्णिक्ला इन्नी वरिक्कि एंद निवारनम्म अणंग पडविल्ले अधमरी अवंगो सोल्ल वेंडिये कारने विन्ना मैंनिक्की वंद उर्र स्पेशल काम्प एक्के रांगा अबड़ी इन्ना अरसले अणा एंगल कोंद मैयंगल तिरक्क पड़िले सरकारी बैंकों के नीजी करड़ के प्रस्ताव के खिलाफ United Forum of India Unions ने 15 मास से दो दिन की हर्ताल का आवान किया है UABO ने 9 बैंक यूनिनों का सन्यूत मंच है वित मंत्री निर्मला सीता रमण ने पिछले महीने पेश आम बजट में सारवजनी छेतर के दो बैंकों के नीजी करड़ का प्रस्ताव रखा है सरकार ने अगले वित वर्ष में विनी वेश के जड़िये बड़ी राशी जुटाने का प्रस्ताव किया है सरकार इससे पहले आईडी बैंक में अपनी अधिकांश की हिस्सेदारी भारती जीवन बीमा निगम को बेच चुकी है पिछले चार साल में सारवजनी छेतर के 14 बैंकों का विलाय किया जा चुका है All India Bank Employees Association के महा सचीव CH Venker चलम ने एक व्यक्तव में कहा कि 4, 9 और 10 मार्च को मुक्य श्रम आयुक्त के साथ हुई सामादान बैटक में कोई सकरात्मक परिड़ाम नहीं निकला इसलिए 15 और 16 मार्च 2021 को लागतार दो दिन का हर्टाल का फैसला किया गया है बैंकों के करीब 10 लाग करमचारी और अधिकारी इसमें भाग लेंगे भारती स्टेट बैंक सहीत जादतर बैंक अपने ग्रागों को इस बारे में सुचित कर चुके है बैंकों ने हाला कि यह भी कहा है कि वह बैंक शाखाओं में काम काज को समाने बनाए रखने के लिए हर संभव प्रयास कर रहे हैं युनाइट फ्रंट और बैंक यूनियस में All India Bank Employees Association, All India Bank Officers Confederation, National Confederation of Bank Employees, All India Bank Officers Association और Bank Employees Confederation of India शामिल है दिल्ली उनिवेसिटी शिचक संग यानि डूटा को विरोध के बाद बड़ी जीत हासिल हुई है डूटा ने 11 माच को 12 कॉलेजों के शिचकों को 29 मिल्लों की विरोध में DU shutdown कर अपना विरोध जाहिर किया था जिसके बाद आज 12 माच शुक्रवार को दिल्ली सरकार के Directorate of Higher Education ने 12 कॉलेजों के लिए फंड जारी किया है DOHE ने नोटीस जारी कर बताया है कि सरकार ने वेतन के लिए 82 करोड और वेतन के अलावा खर्चों के लिए 9 करोड का फंड जारी किया है इस नोटीस में सभी कॉलेजों के लिए अलग-अलग फंड की जानकारी भी दी गई है इसे डूटा की एक बड़ी जीत के तौर पर देखा जा रहा है और शिचकों की एकता की भी मिसाल दी जा रही है डूटा की अधक्ष राजीव रेन ने अपने फेस्बूग अकाउंट पर इस नोटीस को शेर करते हुए लिखा है शिचक एकता जिन्दावाद साथी उन्होंने बताया है कि डूटा की कारकारी समीती के बैटक में आगे की कारवाई तै की जाएगी आज के डेली राउंड अप में बस इतना ही न्यूस क्लिक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें साथी देश और दुनिया के अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिस वेबसाइट भी जरूर देखें फेस्बुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पे हमें फॉलो करें न्यूस क्लिक देखने के लिए शुक्रिया